गलती से फिर से मेरा number जो है काफी लोग को कि पहले शायद किसी ने कोई भी हमारे पुराने subscribers होंगे में भी उनके पास number होगा तो कई लोग को पास number चला जाता है तो बहुत लोग के पास number है तो number से क्या होता है कि अब मैं मानता हूँ कि आपके लिए मैं एक हूँ ठीक है इतनी जादा responsibilities हैं कि मैं पूरा दिन मेरा कैसे निकल जाता है मुझे अंदाजा ही नहीं और अब गलती से भी मेरा number किसी के पास होता है और बहुत लोग के पास number है तो लगातार मुझे messages करते रहते हैं मेरे पास बहुत मुश्किल से समय निकलता है कि मैं अपनों को भी मेरे मैं घर से भी message आता है तो मम् मी ऐसा बोलते है तुम तेरा को एक message करते है तो उसका जवाब दो गंटे बाता तेरा ऐसा क्या कर रहा है समझ रहे हो मेरी ममा ऐसा बोलती मैं घर पे भी जवाब नहीं तो मैं आप से कहना चाहता हूँ, मेरे घरवाले मुझे सहे हूँ, कि तुम हमारी बात का जवाब दो तीं निंद गंटे में तेता हैं, मेरे फादर भी मुझे मेमनन घंते हैं, तो आप सोचो कि कि किसी और के पास, जिनको आप जानता भी नि नीए उं, वो मुझे मेसेज कर रहा हूं जिसके लिए मुझे समय देना पड़ता है पूरे दिन पर ठीक है उन कामों में बीजी हूं मैं एक बड़ा प्रोजेक्ट पर काम कर रहा हूं जो कि हमारे बच्चों के लिए स्पेशली आप लोगों के लिए लेकिन आप में तसल्ली नहीं है अब आपके बात हो नहीं क्या क्या लिख देते हैं वो मैं मैं क्या कर रहा हूं मैं मुझे बस मेरी almost वो काम पूरा हो चुका है और बहुत जल्दी मैं आपके लिए लेके भी आने वाला हूं स्पेशली आप लोगों को याद दोगा कि हेट्व मोटिवेशन पर हमने स्कॉलर्शिप का प्रोग्राम चलाया था तो वो स्कॉलर्शिप का प्रोग्रम पर भी पोज किया हुआ है क्योंकि मैं उसके लिए एक प्लाटफॉर्म तयार कर रहा हूं वो 70-80% तक प्लाटफॉ मैं करूंगा और पते मैं जवाब नहीं करणा आघ् er और पते मैं जवाब नहीं दे पाता हूं तो एकस बच्चे ह। नहीं क्या लिए दिया शुर के पास आपके तो अकड़ आ गही है बहुत पैसा आ गया घ् commit please आ जवाब डे रहे ह। जादा unknown number से message आ रहे हैं मैं जानता भी नहीं आपको सोचो ज़रा और आप सोचो कि unknown number पर मैं कैसे जवाब दे दूँ मैंने आपको मेरा mobile number नहीं दिया है मैंने आपको mail ID दिये वहाँ पर आप मेरे से contact करो यार mobile number पर मेरी personal life पूरी तरह से spoil हो जाएगी मेरी request है आप से कि आपके पर सोथ तब भी प्लीज आप message मत करो आप जब mail ID पर करते हो आप mail ID पर जो team है बेसिकली वह आपके mails को अच्छे से देखती है और वही संबालती है जिसको जरुत होती है उसकी मदद भी करती है आप यह भी सोचा करो होता है जब इतना करने के बाद भी को इतना सुना देता है और क्या सुनाते हो मतलब क्या ही बताओ मैं फिर लास्ट मैंने हाथ जोड़के ऐसे बोला कि आप थोड़ा सा हमारी भी मजबूरी समझो तो यह दूसरी चीज मैं आप से कह रहा हूं कि प्लीज आप थोड़ा तसली रखो यह बहुत जादा जरूरी है मैं आपके लिए मैं एकी हूं लेकिन हमारी लिए ओल्मोस्ट 8.2 मिलियन है बस इतनी से मेरी रिक्वेस्ट है इसलिए प्लीज आप थोड़ा सा मजबूरी समझो सामने वाले की